हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में। जी हाँ फ्रेंड्स, आपका जो वर्कशॉप टेक्नोलॉजी आपका सब्जेक्ट है उसके सिलेबस के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और जानेंगे कि हमको वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में कितने चैप्टर पढ़ने हैं, कौन-कौन से वो टॉपिक हैं जिनको हमें तैयार करना है अपने एग्जाम के लिए। तो दोस्तों सारी बातें इस वीडियो में होंगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए फ्रेंड्स हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में टोटल पाँच चैप्टर पढ़ने को मिलेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, ओनली फाइव चैप्टर आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो देखते हैं उन चैप्टर्स के कौन-कौन से नाम है। तो फ्रेंड्स आपको पहले चैप्टर पढ़ने को जो मिलेगा आपका वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में वो होगा वेल्डिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको इसमें वेल्डिंग के बारे में बताया जाएगा। Gas welding, TIG welding, MIG welding, जितनी भी वेल्डिंगें होती हैं आपकी, आयरन वेल्डिंग हो गई, सोल्डरिंग के बारे में सब कुछ आपको फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया जाएगा और आपको सिखाया जाएगा। सेकंड चैप्टर आपका हो गया फ्रेंड्स पैटर्न मेकिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें आपको पैटर्न बनाने का तरीका और उसके बारे में बताया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका जो दूसरा चैप्टर हो गया उसका नाम है प्रतिरूप रचना, या इसको हम बोलते हैं पैटर्न मेकिंग। फ्रेंड्स अब तीसरे चैप्टर पे चलते हैं। फ्रेंड्स तीसरा जो चैप्टर है हमारा पढ़ने को मिल जाता है यहाँ पर मोल्डिंग एंड कास्टिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, तीसरा चैप्टर आपका हो गया मोल्डिंग तथा कास्टिंग। अब चौथे चैप्टर पे चलते हैं फ्रेंड्स, जो आपका चौथा चैप्टर पढ़ने को मिलेगा उसका नाम है यहाँ पर धातु फॉर्मिंग प्रक्रम, मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस। जी हाँ फ्रेंड्स, जो आपका चौथा चैप्टर है वो है आपका मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस। जी हाँ फ्रेंड्स, आपका पांचवा जो चैप्टर है वो है प्लास्टिक प्रोसेसिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, इसको हम हिंदी में बोलते हैं प्लास्टिक प्रक्रम। तो फ्रेंड्स ये थे आपके टोटल पांच चैप्टर। दोबारा मैं आपको इनके नाम जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। पहला चैप्टर आपको पढ़ने को मिल जाता है वेल्डिंग, दूसरा आपका पढ़ने को मिलेगा चैप्टर पैटर्न मेकिंग, तीसरा जो चैप्टर होगा वो होगा मोल्डिंग एंड कास्टिंग, चौथा जो चैप्टर है आपका होगा फ्रेंड्स वो होगा मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस, पांचवा जो चैप्टर होगा आपका प्लास्टिक प्रोसेसिंग। और बस आपके इतने ही पांच चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे। पांचवें के बाद आपका जो भी मॉडल क्वेश्चन पेपर आ सकता है वो उसको आप सॉल्व करिए। तो फ्रेंड्स इतने चैप्टर, टोटल पांच चैप्टर आपको पढ़ने हैं। दोस्तों बता दूं आपको कि यदि आपको किसी भी सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट नोट्स पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम channel Amit technical study 1.0 के नाम से जो है की है, आप वहां पे टेलीग्राम पे जाइए और Amit technical study 1.0 search करिए और जुड़िए, क्योंकि मैं वहां पर आपके लिए लगभग सभी सब्जेक्ट के आपके इम्पोर्टेंट्स नोट्स और पीडीएफ अवेलेबल कराता रहता हूं। तो दोस्तों आइए हम कुछ और जानते हैं कि फर्स्ट चैप्टर में आपको कौन-कौन सी हेडिंग पढ़नी है। ऐसा होता है फ्रेंड्स, हमको तो हमने चैप्टर जान लिए कौन-कौन से पढ़ने हैं, लेकिन आपका जो चैप्टर होता है उसमें कौन-कौन सी हेडिंग पढ़नी रहती है वो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स आइए हम जानते हैं कि हमको कौन-कौन से चैप्टर के हेडिंग पढ़ने हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो पहला चैप्टर है उसमें आपको जैसे आपका पहला चैप्टर हो गया फ्रेंड्स वेल्डिंग। अब वेल्डिंग में आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं यही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूरा आपका चैप्टर नहीं पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपका जो वेल्डिंग में पूछा जाता है फ्रेंड्स तो हो गया प्रिंसिपल ऑफ वेल्डिंग, आपको प्रिंसिपल ऑफ वेल्डिंग पूछा जाता है। सेकंड टॉपिक है आपका क्लासिफिकेशन ऑफ वेल्डिंग प्रोसेस। यहाँ पर फिर अगला है आपका topic advantage and lamination of welding. यहाँ पर नेक्स्ट आपकी हेडिंग पढ़ने को मिलेगी industrial application of welding, welding position and techniques और symbols, safety precautions in welding. बस फ्रेंड्स आपको पहले चैप्टर में केवल इतनी ही हेडिंग पढ़नी है। इसी तरह आपका दूसरा चैप्टर आ जाता है गैस वेल्डिंग। इसमें आपको प्रिंसिपल और प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशंस पढ़ना है, type of gases, welding flames and their applications पढ़ना है, गैस वेल्डिंग इक्विपमेंट पढ़ना है, गैस वेल्डिंग टॉर्च पढ़नी है, oxy acetylene cutting torch, blow pipe पढ़ना है, प्रेशर रेगुलेटर पढ़ना है, फिलर रोड्स एंड फ्लक्सेस के बारे में पढ़ना है। तो फ्रेंड्स इसी तरह के आपको टॉपिक पढ़ने हैं, ना कि आपको पूरा पूरा चैप्टर पढ़ना है। फ्रेंड्स आपको इसकी अगर पीडीएफ चाहिए या नोट्स चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर मैं आपको आपके लिए इसको अवेलेबल करा दूंगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मैं कोई वीडियो डालूं तो इसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो हम फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अच्छी सी जानकारी के साथ।